नमस्कार मैं LK गौतम एडुकेट आपका सागत करता हूँ सर्च अप अरेस्टेड परसन ठाने पर गरपतारी आए दिन होती हैं आप और हम देखते हैं कि ठाने पर जो ब्यक्ति गरपतार होके जाता है उसकी सर्च ली जाती है सर्च में जो सामान किसी ब्यक्ति से बरामद होता है उस सामान को पुलिस लेती है लेकिन दुवधा इस बात की है अगर 20,000 रुपया किसी ब्यक्ति से सर्च में मिले हैं तब 2,000 ही दिखाई जाते हैं किसी ब्यक्ति से रुपया मिलता है तब ये बताया ही नहीं जाता है कि किस से कितना रुपया मिला अत्वा मोबाइल अउठी जंजीर ऐसे सामान हर ब्यक्ति के पास मिलते हैं लेकिन सर्च में मिलने के बाद उनका कोई हिसाब किताब नहीं होता है बड़े दुख के पाद बड़े अनुभव के बाद ये कहने का साहस किया जा रहा है कि ब्यक्ति ये मैसूस करता है कि उसके साथ सर्च नहीं तलासी नहीं हुई लूट हुई है ये गलत है अगर किसी ब्यक्ति के पास कोई अपरादी है भला है किसी ब्यक्ति के पास कोई सामान मिलता है तब वो सामान का हिसाव किताब प्रोपर होना चाहिए आप जीडी उठा करके देख लीजिए कहीं भी किसी भी जीडी में अधिकतर ये लिखा जाता है कि पगड़े गए व्यक्ति के पास से पहने कपड़ों के अलावा कोई सामान बरामत नहीं हुआ है तमंचा जरूर बरामद हुआ है चोरी की मोटर साइकल जरूर बरामद हुई है ये दिखाया जाता है लेकिन ऐसा समब नहीं है आज के समय में कि एक बेक्ति के पास से मोबाइल न मिले उसकी जेव से कुछन कुछ रुपया न मिले एमांट पूरी होती है उसको कम कर देते हैं लेकिन भाई अक्सर करके आप एक लिखते हैं कि जेव से कुछ भी रुपया बरामद नहीं हुआ तो ये तो सभी लोग जानते हैं और आप भी जानते हैं अगर ये सब होता रहा और होता रहेगा लेकिन ये सब जब रुकेगा जब आप इसकी जानकारी रखेंगी आपको अधिकार पता होगी पुलिस के कर्तब पता होंगे तब ये सब रुख सकता है इस समंद में भारतिय नागरिक सुरक्षा सेंता 2023 की धारा उननचास ये कहती है कि सर्च कैसे ली जाए सर्च कब ली जाए सर्च में मिले सामान का आप सेव कस्टडी में रखें और सामान को अपने कबजे में ले रहे हैं तब उस कबजे की रसीद उस व्यक्त को जो गरपतार हुआ है आप रसीद बना करते हैं ये धारा उननचास से प्राबधान है तब हम पुलिस अदिकारी या सरकारी करमचारी जो मुलाजिम है सरकारी दक्तरम बैठा है उसकी ड्यूटी है कि वो उस नेमों का पालन करें नेमों के पालन के लिए रखा है प्राबधानों के पालन के लिए रखा है न कि प्राबधानों के बिपरीत कार करें बिभार में कार करे और अपने मुताविक कार करे उसकी स्वैम की पुलिस अधिकारी या करमचारी की हैसियत नहीं है उसकी अपनी कोई प्रोसीजर नहीं हो सकता है बिदी नहीं हो सकती है जो बिदी बताई गई है उसी के अनुसार उसे कार करना है तो सातियो धारा उननचास उप धारा एक के समन्द में ये प्रापधान है कि जब कभी कोई पुलिस अधिकारी बारंट पर किसी व्यक्ति को गरपतार करता है और ऐसा बारंट पर जमानत लिये जाने का प्रापधान नहीं है यानि NBW पर गरपतार करता है या बारंट के अधीन गरपतार करता है और बारंट जमानत लिये जाने का प्रापधान करता है यानि BW बारंट है और उस बारंट के अनुसार गरपतार ब्यक्ति को जमानत दे देनी है लेकिन वो जमानत देने में अस्मर्थ है ऐसा ब्यक्ति है सेकंड ऐसा पुलिस अधिकारी बारंट के बिना गरपतार करता है या किसी प्राइवेट ब्यक्ति द्वारा गरपतार किया गया ब्यक्ति बारंट के अधीन गरपतार किया गया है और बारंट जमानत लेने का प्राधान नहीं करता है यानि NBW है या प्राइबेट ब्यक्ति द्वारा ग्रपतार किया गया ब्यक्ति बारंट पर ग्रपतार किया गया है और वो बारंट जमानत लिये जाने का उपबंद करता है लेकिन जमानत देने में वो असमर्थ है यानि BW, NBW पर ग्रपतार किया गया है लेकिन दोनों ही इस्तितियों में ब्यक्ति जमानत नहीं दे सकता है या छोड़ा नहीं जा सकता है आप ये समझिए कि ऐसे ब्यक्ति को नियाले के समझ भेजा जाना है ऐसा दोनों परिशितियों में है ताव उस प्रस्ण का इसपस्ट उत्तर ये है कि ऐसा ब्यक्ति का वो त तलासी लिये जाने के अधीन है तो ऐसा ब्यक्ति जिसे नियाले के सामने भेजा जाना है तलासी लिये जाने के अधीन है ऐसे ब्यक्ति की तलासी वो पुलिस अधिकारी या प्राइवेट ब्यक्ति द्वारा अरेश्ट किया गया है और उस अधिकारी के सामने पेश किया गया वो अधिकारी जिसकी अवरक्षा में व्यक्ति है उस व्यक्ति का जो गरपतार हुआ है तलासी लेगा और तलासी में पहने हुए कपड़ों के अलावा जो भी बस्त्र जो है पहन रखें उन्हें छोड़ देगा और उस व्यक्ति के सरीर से जो सामान मिला है उस सामान को अपनी अबरक्षा मिलेगा और सेफ कस्टिडी में रखेगा और जब ऐसे सामान को जो उस ब्यक्ति के सरीर से मिला है ऐसे सामान को वो अपने कबजे में लेता है सीज़ करता है वो पुलिस अदिकारी तब उस सामान की रसीद बना करके गरपतार ब्यक्ति को देगा और वो सारी बस्तु हैं जो सारा सामान जो गिरपतार ब्यक्ति के कबजे से लिया गया है उसमें लिखा जाएगा उसे इस्पष्ट होगा कि क्या क्या सामान लिया गया है उसकी रसीद दी जाएगी तो ये बात उस प्रस्न को भी इस्पष्ट करती है कि कबजे में लेने वाले सामान की रसीद देगा अब यह जो प्राभधान है उपधारा वन का वो एक व्यक्त के समंद में अरेश्ट होने वाली महला होती है तब जब कोई महला अरेश्ट की जाती है तब उस महला की तलासी उपधारा दो 379 के अधीन वो पुलिस अधिकारी पुछ है तो नहीं ली सकता है महला की तलासी, महला अधिकारी, महला करमचारी, पुलिस वालों द्वारा ही ली जाएगी लेकिन उस तलासी के दौरान पूरे सम्वान सिस्टा का ध्यान रखा जाएगा उस महला को ऐसा मैसूस नहीं होना चाहिए कि तलासी लेते हुए उतके साथ बदसरूकी की जा रही है इस तरीके से तलासी के समंद में ये प्रावधान धारा उनन्चास को मैंने आपके सामने रखने का प्रयास किया है अगर हम तलासी के नेमों से अबेर होंगे और हम समझ सकते हैं कि किस तरह तलासी ली जानी है और क्या अधिकार है और पुलिस का क्या करतब है तो ये समझी है कि किसी की हिम्मत नहीं है कि वो गैर कानूनी रूप से कार कर सके और आपकी तलासी लेने में किसी तरह की कोई कोता ही बरते या नेमा नुसार न ले और ये चैनल लीगल राय ट्रेंट प्रोसीजर को सब्स्राइब सेयर अवस्कर है अधिक कानियों वी जानकारी के लिए आप मेरी वेबसाइट www.lkgotham.com को भी आप देख सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद